Hello students, how are you? कैसे हैं आप? Today in this video we will do simple past tense. तो simple past tense, past means जो बीत चुका है, क्लियर? तो फॉर्म में सिंपल में क्या आएगा, चलिए सबसे पहले समझते हैं Simple Past Tense को। The simple past tense talks about the action that have occurred earlier. तो मतलब कि वो एक्शन, वो काम सिंपल पास्ट का जो पहले हो चुका है, that occurred earlier, ठीक है, तो वो आपका Simple Past Tense होगा। Let me clear with the board image. चलिए, जैसे मैंने आपको क्लास में समझाया था पास्ट टेंस, ठीक है, पास्ट टेंस में हम सिंपल पास्ट की बात करें तो we are know all that about the tense form. There are three tense form. Tense के कितने काइंड होते हैं? थ्री। एफर्मेटिव होता है, नेगेटिव होता है और इंटेरोगेटिव होते हैं, जो हम सेंटेंस में लिखते हैं, ठीक है। तो सिंपल सेंटेंस मतलब कि एफर्मेटिव की बात करें तो as we know subject will become on the first place and object will be at the last, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए सब्जेक्ट फर्स्ट प्लेस पे, ऑब्जेक्ट लास्ट प्लेस पे है, ठीक है। जो मेन है वर्ब जो आपको लर्न करना है वो है सिर्फ ये। तो आप सिर्फ इतना याद रखिए कि we to एक ऐसी प्लेस है सिर्फ और सिर्फ जो आती है Simple Past Tense में, और कहीं नहीं आती है एफर्मेटिव में। We to हमेशा एफर्मेटिव में सिंपल पास्ट में आती है और कहीं भी आपको we to की फॉर्म नहीं मिलेगी, ठीक है। We one आपको प्रेजेंट में मिलेगी और we three आपको हैज़ have had perfect के साथ मिलेगी। नेगेटिव में हम नॉट लगाते हैं, इतना हमें पता है, बट do does present में होगा और डिड आपका पास्ट में होगा, इसलिए जब हम do does did लगाते हैं तो उसके साथ हमेशा we one होता है, क्लियर। चलिए बात करते हैं इंटेरोगेटिव की। इंटेरोगेटिव में आपका helping verb will become first place, ठीक है। फर्स्ट प्लेस पे डिड आएगा तो सब्जेक्ट होगा, क्योंकि हम did use कर रहे हैं तो उसके साथ ऑब्वियसली we one apply करेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्ट होगा और लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क होगा, क्लियर। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर अफर्मेटिव में एग्जाम्पल है आपका the boys played cricket, it, it means उसको हिंदी में ट्रांसलेट कैसे करेंगे हम, लड़कों ने क्रिकेट खेला, मतलब लड़के क्रिकेट जो हैं वो खेल चुके हैं, पास्ट की बात हो गई है। <clears throat> तो देखिए the boys आपका सब्जेक्ट है, प्लेड आपका we to है क्योंकि we one play होगा, ठीक है। ऑब्जेक्ट आपका क्रिकेट है, लड़कों ने क्रिकेट खेला, the boys played cricket. अब नेगेटिव में नॉट लगाना है तो did not plus V one आएगा, सिर्फ इतना ध्यान रखिए। तो the boys didn't play cricket, लड़कों ने क्रिकेट नहीं खेला, क्लियर। चलिए इंटेरोगेटिव में कैसे लिखेंगे, डिड आपका पहले आएगा, सब्जेक्ट बाद में आएगा, उसके बाद we one आएगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट, उसके बाद question mark. You have to learn this table without Learn you can't do your exercise. So example में देखिए, did the boys play cricket. देखिए डिड यहाँ पे डिड, ठीक है, सब्जेक्ट आपका द बॉयज़ और प्ले आपका we one है। यहाँ देखो हमने नहीं लगाया प्लेड क्योंकि we one लगाना है हमको डिड के साथ। क्लियर। क्रिकेट, क्रिकेट ऑब्जेक्ट आपका और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क। चलिए तो क्या होगा इसका, क्या लड़कों ने क्रिकेट खेला, क्वेश्चन मार्क। इधर हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो इसीलिए इंटेरोगेटिव क्वेश्चन है, क्या लड़कों ने क्रिकेट खेला, ठीक है। चलिए come back to your book exercise. तो यहाँ पे आपको कुछ इमेजेस गिवन है, here you have to write according the image, ठीक है। आपको इमेज के अकॉर्डिंग लिखना है, क्या लिखना है, सेंटेंस। क्लियर। तो फर्स्ट डन है। सेकंड में आएगा द बॉयज ड्रैंक, क्योंकि ड्रिंक फर्स्ट है तो ड्रैंक we to है, drank a glass of milk, ठीक है। The girl cut the cake, cut आपका we to आएगा यहाँ पे। The girl, fourth में आइए, the cat slept on the mat, ठीक है। स्लेप्ट आपका स्लिप का we one है, स्लेप्ट जो है आपका we to है। The dog chased the bus, chased, chase होगा पीछा करना, V one, chased V two है। The teacher wrote on the board, तो राइट we one है और रोट जो है इसका we to है। चलिए अब आपको अंडरलाइन करना है, बी एक्सरसाइज में गिवन है जो भी आपने ए में किया है, तो मैंने ऑलरेडी अंडरलाइन किया हुआ है, ड्रैंक है, कट है, स्लेप्ट है, चेज्ड है और रोट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। सेम वही टेबल आपको लर्न करनी है, टेबल लर्न होगी तो समझे आपको Simple Past Tense आ गया। तो आपको नहीं समझ में आ रहा तो दोबारा बैक जाके टेबल ज़रूर देखिए और उसको फॉलो कीजिए। यहाँ आपको जो है सिंपल पास्ट वही सेम करना है, तो गो का वेंट आएगा, बी का क्योंकि हम here we are talking about the past, past का बी में वॉज आएगा। अगर हम मैं यहाँ पे प्रेजेंट बोलती आपको बी का फॉर्म लिखना है तो इट के साथ इज होता, लेकिन मैं पास्ट कह रही हूँ लगाने के लिए तो आपका it was होगा। विजिट का विजिटेड होगा, अगेन I was, अगर मैं प्रेजेंट की बात करूँ तो I am होगा। क्लियर। वॉक का वॉक्ड होगा, गो का वेंट होगा पास्ट we to, B का अगेन the forest was, है ना, नहीं तो यहाँ पे the forest is आता, सी का सो आएगा, ठीक है। चलिए अगेन सेम यहाँ पे Simple Past Tense you have to fill according to the given word, bracket में बी है तो यहाँ पे वॉज आएगा, फ्रीज का फ्रोज आएगा, डू का डिड आएगा, ठीक है, यहाँ पे फ्रोज, यहाँ पे हैव का हैड आएगा, अगेन यहाँ पे वॉज आएगा, यहाँ पे एक्सपीरियंस्ड, यहाँ पे सेम वॉज, यहाँ पे ड्रू आएगा। चलिए यहाँ पे भी आपको Simple Past Tense फिल करना है, तो रवि सो, सी का सो होगा, ठीक है। Received Ramesh, Savita left, last night I didn't फिफ्थ में देखिए शाम फेल, ठीक है। सिक्स में बॉट, सेवन्थ में फिनिश्ड होगा, एट्थ में विजिटेड, आई सो नाइन्थ में, ठीक है, यहाँ पे आपका सैड होगा। चलिए सेम अगेन यहाँ पे Simple Past Tense, तो टेक का टुक होगा, एंजॉय का I enjoyed नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, ये पास्ट की, तो I didn't enjoy, I didn't disturb, did लगाया है तो we one आएगा, ठीक है, नहीं तो आप I enjoyed it very much भी कर सकते हैं। सो ही वेंट, गो का वेंट आएगा। I didn't sleep, he didn't eat, अगर मैं so he ate the leftovers, है ना, ये तो, लेकिन मैं यहाँ पे जो है डीड के साथ भी डिडेंट स्लीप होगा यहाँ पे, ठीक है, डिडेंट ईट सिक्स में वॉज not, ठीक है, एट्थ में लाव्ड और नाइन्थ में फ्लू, फ्लाई का। Clear? So hope you understood this exercise very well. मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के आंसर्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में। So don't forget, yes, do like, share and subscribe my channel. Thank you for watching this. Bye bye to all. अगर समझ में नहीं आ रहा तो दोबारा देखिए वीडियो को, तिबारे देखिए, बट समझिए जरूर। Thank you for watching this.